अलो दोस्तों एक बार फिर्ट सौगत है आपका हमारे शैनल पर मेरा नाम है वरुन और हम बात कर रहे हैं सीवीटी की तो भई एडवीशन स्टार्ट हो गए हैं सीवीटी के अब भई समस्या है दिमाग में कि कौन सा यूनिबस्टी अच्छा है कौन सा बुरा है क्या कैसी य कैसा है सारी चीज़े तो उसी के लिए हम क्या कर गया है हर एक यूनिबस्टी का ओवर व्यू आपको हर एक चोटी बड़ी जानकारी यहां इस वीडियो में इस चैनल के मातिव से दे रहे हैं आपको क्या करना है कि वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करना है दोस्तों म में हम पूरी ट्राइवल यूनिवस्टी जो है सेंट्रल यूनिवस्टी कहां की आंदरप्रदेश की बात करने माले है तो इसके बारे में अगर बात करी जाये तो क्या बात करें इसकी सेंट्रल ट्राइवल यूनिवस्टी जो है आंदरप्रदेश में यहां पई यह अलग अलग प्रोग्राम बहुत सारे जैसे की UG प्रोग्राम, PG प्रोग्राम और इंटीग्रेड़ेड बहुत सारे कोर्सेज है जिनके लिए कोर्सेज ओफर करती है admission to these courses entrance based मतलब पहले entrance based हुआ करते थे अभी भी है अलग-अलग entrance ना होके जो particular entrance है उस पर ही क्या हो रहा है admission कर रहा है student needs to fulfill minimum eligibility जो भी minimum eligibility criteria है वो बच्चों को क्या है fulfill करना होगा तब ही यह क्या है उसके लिए eligible हो पाएंगे अगर admission चाहते हैं तो UG courses की अगर बात करी जाए तो UG courses के लिए university ने CUET का जो program है जो 2022 के examination CUT, UG program के हुए है जो NTA conduct कराई है उसके माध्यम से ही offer किये जाएंगे ऐसा इन्होंने कहा है highlights देख लेते हैं क्या कैसा establishment की बात करें तो 2019 में established यह university है Central Tribal University of Andhra Pradesh Public University है UGC ने इसको approved किया हुआ university grant commission ही तो है और अगर set करें तो moment of India के द्वारा इसको set up किया गया है अगर monitor की बात करें mentor जो है university वो कौन सी है आंधरा university है जो mentor है इसकी किसकी Central Tribal University of Andhra Pradesh की entrance exam की बात करें तो university entrance exam होता है वो तत था अभी तो कुछ-कुछ program में है बाकी में नहीं है इसको बोलते है Central Tribal University of Andhra Pradesh Central entrance test है ना यह और courses की बात करें तो PG courses integrated courses PG diploma courses यह सभी courses offer किये जा रहे है यह Tribal University of Andhra Pradesh के द्वारा popular courses है यहाँ पर MSC MSW to BSC plus MSC का integrated course तो भई क्या-क्या है यह सारी चीज़ें देख लेते हैं यहाँ पर application mode की बात करें तो सारी की सारी application जो है वो online mode में ही विवस्ता आप कर दी गई है application की admission criteria में आपको क्या है दो criteria है एक तो merit-based या entrance test जो है उसके basis पर आपको admission दिया जा सकता है campus की बात करें तो भई 525 एकड का यह campus है Central Tribal University of Andhra Pradesh का facilities में देखें तो library facility है, laboratory है, transport की विवस्ता है, computer internet की विवस्ता है और क्या ही चाहिए ठीक है, official website है अगर आप यह admission करना चाहरा है तो इसी के through ही यह सारी चीज़े होगी, जो क्या है ctuap.in यह आपकी official website है जिसके माधियम से ही आपको online क्या है admission process करना है, admission criteria और process की बात करी जाए तो सबसे पहले क्या है कि CET UG 2022 की यह जो result है वो आतो चुके ही आप सभी को पता है, उसके बाद ही क्या है, अलग-अलग UG courses के लिए आप apply कर सकते हैं तो अगर आप Central Tribal University of Andra Pradesh में admission चाहते हैं, तो उनको क्या करना होगा, admission process जो है प्रक्रिया है उसको fulfill करना होगा CET exam हो गया है, UG का result declare भी हो गया है, अब online registration start कर दिये गया है, तो इस website पर जाना है, Central Tribal University of Andra Pradesh वाली और उसमें क्या है, आपको apply करना है, apply करनी के बाद merit list जो है, वो क्या है, generate करी जाएगी इनके द्वारा और वो merit list official website पर मिलेगी, जिसके बाद अगर आपको मिल जाता है University Medivision तो आपको fee बगेरा submit करनी है और प्रोग्राम आपका चाल हो जाएगा, क्या-क्या courses और उनकी क्या fees है, जो provide करती है Central Tribal University of Andra Pradesh इस तो अगर बात करें, MSC program जो है, दो courses है इसके, इसकी fee क्या है, बेरी गरती है, तो एक बार please check कर लिजेगा, इसलिए जान बूझ के गलत लिखने से अच्छा है, हमने लिखा नहीं है बहुत अच्छी बात है, graduation में 50% आपकी क्या है, यहाँ पर marks होने चाहिए, क्योंकि MSC program है, master program है, तो graduation में 50% जो भी है, stream, उससे आपके 50% marks होने चाहिए, और CUET PG का exam आपने दिया हो, उसके basis पर आप MSC program यहाँ पर course offer किया जा रहा है, उसमें आप admission ले सकते हैं, MBA या PGDM के courses है, तो भई, एक course है, यहाँ पर, इसकी भी fees हमने नहीं लिखी हुई है, graduation आपने किया हो, किसी stream से, 50% आपके minimum aggregate marks होने चाहिए, CUET PG बाला जो है, आपने entrance exam दिया हो, और उसके merit के basis पर, उसके score के basis पर ही, आप यहाँ पर apply कर पाएंगे, MSW master of social broker का यह, एक course है, यहाँ पर है, अगीन बात करें, MA की, तो MA program के 3 courses यहाँ पर available है, अलग-अलग stream में, जिसके लिए आपको 50% से graduation गरना होगा, 50% aggregation marks से, और CUET PG का exam आपने दिया हो, उसके score card पर आप eligible हो पाएंगे, MJMC का एक course available है, ठीक है, journalism and mass communication है, यह master of, ठीक है, इसमें graduation 50% और CUET PG, तो यह सारे के सार courses available थे, जो कहां है, C, मतलब Central University, Central Tribal University of Andhra Pradis, इसमें, बाकी bachelor programs, जो है, मतलब UG program है, उसमें, BSC plus MSC, integrated course है, भईया, 3200, first year की fee है, यहाँ पर, ठीक है, और 12th होना, आपकी अनिवार है, याद रखिएगा, BBA plus MBA integrated program है, 2900, first year की fee से 12th pass होना, यहाँ पर, आपकी eligibility है, MSC, MSC अगर आप करना चाह रहे हैं, तो 3600, first year fee है, graduation आपकी must है, और बाकी की CUT का, जो PG examination है, PG diploma अगर आप करना चाह रहे हैं, तो 5000 रुपी, total fees है, यहाँ पर graduation होना, क्यूकि भई, graduation के बाद ही, तो post graduation का, डिप्लोमा करेंगे आप, MSW program के लिए 3200, रुपे जो है, first year की fee है Bachelor of Social Work degree जो है, वो आपने, key हो, वो बहुत important है, उसके अलावा, आपको CUT program में, MJMC मतलब, Master of Journalism and Mass Communication, 3200, रुपे जो है, first year की fee है, यहाँ पर, और graduation आपकी eligibility में important है, और बाकी के जो, entrance examination है, CUT, UG program, UG courses के लिए, PG program, PG courses के लिए, मिलब, PG entrance exam, चलिए, scholarships की बात करें, तो बहिया, यह जो है, अलग-अलग scholarship provide गराती है, Central Tribal University of Andhra Pradesh, यहाँ पर, आप, जन्म भूमी scholarship, भी apply कर सकते हैं, University Assisted Student to enroll by a, जन्म भूमी scholarship portal, which maintained by the state government, state government, जो Andhra Pradesh की है, वो यह जन्म भूमी scholarship portal, जो है, वो देखती रहती है, उस पर apply करना है, और यह scholarship आप राप्त कर सकते हैं, scholarship based on certain criteria, जो अलग-अलग criteria है, इसमें बच्चों की eligibility हो, अलग-अलग income parents की जो है, उसके base पे बहुत सारी अलग-अलग scholarship provide करी जाती है, facilities की बात करें से यू, जो Central Tribal University of Andhra Pradesh है, तो उसमें library हमने देखी ली थी, laboratory है, computer, internet, transport, facility और ऑस्टल इत्यादी की बहुत सारी facilities है, इसी क साथ भी बात हो जाती है, क्या, देखी यार, 2019 में ये established हुई है, university, तो बहुत ज़्यादा तो इसके बारे में है नहीं क्योंकि अभी तो शुरूही हुई है, ना यार, है ना, अभी तो इनका जलजला बाकी है, है ना, तो आप नए पहले आए, पहले पाए वाली ये university हो, बहुत अच्छी universities हो सकती है, आप लोगों के द्वारा, तो बिल्कुल बे फिकर रही है, अच्छी university है, जो जो जानकारी मिली, वो सब हम आपके सामने यहां, Central Tribal University of Andhra Pradesh के लिए किया है, आपको करना गया है, वीडियो को, लाइक करना है, पसंद आए, तो दोस्तों में श शेयर जरूर कर दीजेगा, और चैनल सब्सक्राइब करना है, ताकि हर CUT की ख़वर आपको यहीं सबसे पहले मिले, और अंगले कॉलेज की पूरी जानकारी के साथ मिलते है, नाइक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए, जाहिए.